Hello dear students, कैसे हैं आप? I hope you are doing well and enjoying your studies, isn't it? My name is ANJO and you are welcome to my channel. चलिए शुरू करते हैं। इस video lecture में हम लोग जानेंगे बेंजाइल कार्बेनाइन और सब्स्टिट्यूटेड बेंजाइल कार्बेनाइन में स्टेबिलिटी को किस तरह से डिसाइड किया जाता है। बेंजीन के जस्ट आगे वाले कार्बन को बेंजाइलिक कार्बन कहते हैं। अगर बेंजाइलिक कार्बन पर नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट है तो ऐसे कार्बनाइन को बेंजाइल कार्बनाइन कहा जाता है। चूंकि बेंजाइल कार्बनाइन में ये नेगेटिव चार्ज बेंजीन के डबल बॉन्ड के साथ कंजुगेशन में होता है, क्योंकि ये दोनों आपस में सिंगल बॉन्ड से सेपरेटेड होते हैं, इसलिए बेंजीन इसमें माइनस एम का काम करता है और ये नेगेटिव चार्ज इस तरह से बेंजीन में माइग्रेट कर सकता है और इससे टोटल फोर आर एस की फॉर्मेशन होती है। बेंजीन में जब ये चार्ज माइग्रेट करता है तो बेंजीन की दोनों ऑर्थो पोजीशन के साथ साथ ये पैरा पोजीशन पर भी माइग्रेट करता है। यहाँ पे हमने बेंजाइल कार्बेनाइन की सभी आर एस को डायरेक्टली ड्रॉ कर दिया है। अगर किसी भी आर एस में आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो आप इस चैनल से अपलोडेड वीडियो जिसमें आर एस को किस तरह से ड्रॉ किया जाता है उसमें डिटेल में समझ सकते हैं। कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी के फर्स्ट वीडियो में हमने देखा था कि कोई भी ऐसा फैक्टर जो कार्बन के ऊपर प्रेजेंट नेगेटिव चार्ज को स्टेबलाइज कर दे या फिर उसको डिस्पर्स कर दे, ये सभी फैक्टर कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी को इंक्रीज कर देते हैं। इसके साथ साथ हमने ये भी देखा था इंडक्टिव इफेक्ट, रेजोनेंस, एरोमेटिसिटी और इन डिफरेंट फैक्टर्स के थ्रू कार्बेनाइन किस तरह से स्टेबलाइज होता है। और कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी के सेकंड वीडियो यानी इस video lecture में हम लोग ये जानेंगे कि बेंजाइल कार्बेनाइन या सब्स्टिट्यूटेड बेंजाइल कार्बेनाइन किस तरह से स्टेबलाइज होते हैं। यहाँ पे हमने बेंजाइल कार्बेनाइन में कोई ग्रुप जी लगा रखा है। इस जी को यहाँ पर लगाने का मतलब ये है कि इस जी की पोजीशन हम ऑर्थो, मेटा और पैरा पर एज्यूम कर सकते हैं। अभी हमने बेंजाइल कार्बेनाइन की रेजोनेंस कंडीशन में ऐसा देखा है कि नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस में इन्वॉल्व होता है और ये बेंजीन के अंदर माइग्रेट करता है, यानी बेंजीन इसमें अपना माइनस एम इफेक्ट शो करती है और ये नेगेटिव चार्ज बेंजीन में तीन जगह माइग्रेट करता है, जिसमें से दो ऑर्थो पोजीशन होती है और एक इसकी पैरा पोजीशन होती है। अब यहाँ पे जी कोई भी ग्रुप हो सकता है। जी की दो कैटेगरी पॉसिबल हो सकती है। पहली कैटेगरी में जी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हो, यानी ये ऐसे ग्रुप होते हैं जो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच लेते हैं और इस कारण से इनमें माइनस इफेक्ट यानी माइनस आई या माइनस एम इफेक्ट पॉसिबल होता है। अगर इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच लेते हैं, इसका मतलब ये हुआ जब जी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होगा तो इस कार्बन के नेगेटिव चार्ज को अपनी ओर खींच लेंगे, जिससे ये चार्ज जो होगा डिस्पर्स हो जाएगा, स्टेबलाइज हो जाएगा। यानी ऐसे इफेक्ट रखने वाले ग्रुप जो होते हैं वो कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी को इंक्रीज कर देते हैं। चूंकि मीजोमेरिक इफेक्ट डोमिनेंट होता है, इसलिए अगर माइनस एम रखने वाला कोई ग्रुप हुआ तो वो माइनस आई के कंपैरिजन में ज्यादा इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, ज्यादा चार्ज को डिस्पर्स करेगा, इसलिए कार्बनियन की स्टेबिलिटी माइनस एम रखने वाली कंडीशन में माइनस आई से ज्यादा हो जाएगी। इसी तरह मान लीजिए जी कोई हमारे पास इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप हुआ, ऐसे ग्रुप इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं। अगर इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेंगे तो इलेक्ट्रॉन की जो डेंसिटी होगी इस कार्बन पर बढ़ जाएगी, जिससे रिपल्शन बढ़ जाएगा और एनर्जी कंटेंट बढ़ने से इनकी स्टेबिलिटी कम हो जाएगी। और ऐसे ग्रुप जो होते हैं वो प्लस वाले इफेक्ट जैसे प्लस आई, प्लस एच या प्लस एम इफेक्ट शो करते हैं। चूंकि मेसोमेरिक सबसे ज्यादा डोमिनेंट होता है तो कोई ऐसा ग्रुप जो प्लस एम इफेक्ट शो कर रहा है वो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा, जिस कारण से इस कार्बन पर सबसे ज्यादा रिपल्शन जनरेट होगा, यानी कि प्लस एम रखने वाले ग्रुप की स्टेबिलिटी सबसे कम हो जाएगी। इसी तरह अगर इस कैटेगरी में प्लस आई वाले ग्रुप हैं तो ये इलेक्ट्रॉन को कम डोनेट करेंगे, कम रिपल्शन होगा, इस कारण से इस कैटेगरी में प्लस आई वाला सबसे ज्यादा स्टेबल होगा और इस कैटेगरी में प्लस एम वाला सबसे लीस्ट स्टेबल होगा। तो इसमें सबसे पहली कैटेगरी होती है जब जी हमारे पास माइनस एम और माइनस आई वाले ग्रुप हो। ऐसे ग्रुप के एग्जाम्पल में nitro group, aldehyde group, ketone, nitrile, sulphonic group, इस तरह के ग्रुप हो सकते हैं। चूंकि नाइट्रो ग्रुप में माइनस आई और माइनस एम दोनों इफेक्ट प्रेजेंट होते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं माइनस आई की। ए में नाइट्रो ग्रुप एब्सेंट होने के कारण इसमें माइनस आई पॉसिबल नहीं हो सकता। बी में, सी में और डी में तीनों में ही माइनस आई इफेक्ट प्रेजेंट होता है। माइनस आई इफेक्ट या प्लस आई इफेक्ट दोनों ही इफेक्ट डिस्टेंस डिपेंडेंट होते हैं और डिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। इसका मतलब ये हुआ बी में ये इफेक्ट सबसे ज्यादा डोमिनेट होगा क्योंकि नाइट्रो ग्रुप इस कार्बनियन के साथ सबसे नजदीक बी में होता है, और सबसे वीक ये डी में होगा क्योंकि नाइट्रो ग्रुप और कार्बनियन के बीच में। ऐसे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते वक्त हमने कार्बोकेटायन में भी ऐसा देखा था कि अगर डोमिनेंट इफेक्ट प्रेजेंट है तो सबसे पहले हमको डोमिनेंट इफेक्ट कंसिडर करना है। जैसे यहाँ पर dominant effect minus M effect होगा, तो अगर माइनस एम इफेक्ट की बात करें, ए कार्बनियन में नाइट्रो ग्रुप के एब्सेंट होने के कारण माइनस आई की तरह ही माइनस एम भी एब्सेंट होगा, जबकि बी में माइनस एम प्रेजेंट होगा और डी में प्रेजेंट होगा। सबसे खास बात यह है कि सी में नाइट्रो ग्रुप और कार्बनियन एक दूसरे की मेटा पोजीशन पर होने के कारण इसमें माइनस एम इफेक्ट पॉसिबल नहीं हो सकता। इसको हम डिटेल में रेजोनेंस के दौरान एक्सप्लेन कर चुके हैं कि अगर कोई भी इंटरमीडिएट या कोई भी ग्रुप एक दूसरे की मेटा पोजीशन पे है तो उनसे हाइपर कंजुगेशन और मेसोमेरिक एक दूसरे पर एप्लीकेबल नहीं होता। बेंजीन रिंग तक दोनों ही अपना इफेक्ट शो कर सकते हैं। अब बात करते हैं इनकी स्टेबिलिटी की। चूंकि नाइट्रो ग्रुप में माइनस आई और माइनस एम दोनों इफेक्ट प्रेजेंट हैं, इसलिए ये कार्बनियन से इलेक्ट्रॉन को खींचकर डिस्पर्स कर देते हैं, यानी कि ये कार्बनियन की स्टेबिलिटी को इंक्रीज करते हैं। तो इसका मतलब एक बात तो कंफर्म है कि ए में नाइट्रो ग्रुप एब्सेंट है, इसलिए इस सीरीज में अगर स्टेबिलिटी की बात की जाए तो सबसे ज्यादा लीस्ट स्टेबल जो होगा वो ए होगा। उसके बाद स्टेबिलिटी आएगी सी की, क्योंकि सी में केवल एक ही इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग इफेक्ट प्रेजेंट है और वो भी माइनस आई है, जबकि बी में और डी में दो दो इफेक्ट प्रेजेंट है, इसलिए ए से ज्यादा स्टेबल सी हो जाएगा। अब हम बात करते हैं बी और डी की। जैसा अभी हमने बताया कि मेसोमेरिक इफेक्ट जो होता है वो डिस्टेंस इंडिपेंडेंट होता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है बी में लगने वाला mesomeric effect from ortho position, D में लगने वाला mesomeric effect from para position, दोनों सेम पावर सेम मैग्नीट्यूड के होंगे। इस कारण से बी और डी को अब माइनस एम के बेस पर डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते। अब हमको इसका जूनियर इफेक्ट सब डोमिनेंट इफेक्ट माइनस आई देखना पड़ेगा। अगर माइनस आई को देखें तो बी में नाइट्रो ग्रुप नजदीक होने के कारण इसका माइनस आई इफेक्ट डी के कंपैरिजन में ज्यादा होगा, इसलिए जो बी होगा वो डी से ज्यादा स्टेबल होगा, यानी ओवरऑल स्टेबिलिटी में बी, डी, देन सी और लीस्ट स्टेबल ए हो जाएगा। एग्जाम्पल नंबर सेकंड, इस एग्जाम्पल में इस बेंजाइल कार्बेनायन की पैरा पोजीशन पर कोई ग्रुप जी रखा गया है और इस जी की इनमें से कोई एक वैल्यू हो सकती है। तो सबसे पहले इन ग्रुप के इफेक्ट्स को देखते हैं। ये जो ग्रुप है ये माइनस आई और माइनस एम दोनों इफेक्ट को शो करते हैं। क्योंकि अभी एग्जाम्पल नंबर वन में हमने ऐसा मेंशन किया है, अगर कोई ग्रुप दो इफेक्ट शो करता है तो हमेशा उसका डोमिनेंट इफेक्ट को पहले कंसिडर करते हैं। अगर इन तीनों के डोमिनेंट इफेक्ट को देखें तो तीनों ही माइनस एम इफेक्ट की कैटेगरी के होते हैं, इन तीनों से ही माइनस एम इफेक्ट शो होता है। चूंकि ये तीनों ही माइनस एम की कैटेगरी के हैं, अगर सीरीज की बात करें तो सीरीज के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा माइनस एम इनमें नाइट्रो ग्रुप का होगा और फिर इसमें सीएन ग्रुप का होगा और सबसे लिस्ट इसमें एल्डिहाइड ग्रुप का होगा। अब हम बात करते हैं ए की, चूंकि ए में जी की वैल्यू एच है और एच का कोई इफेक्ट नहीं होता। अगर इन चारों की स्टेबिलिटी की बात की जाए, चूंकि बी से लेकर डी तक इनमें इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग इफेक्ट प्रेजेंट है, जबकि ए में ऐसा कोई भी इफेक्ट प्रेजेंट नहीं है, तो एक चीज तो कंफर्म ये हो जाती है कि अगर इन चारों की स्टेबिलिटी की बात करें तो इनमें से सबसे ज्यादा लीस्ट स्टेबल जो होगा वो ए होगा, क्योंकि उसमें एक भी ऐसा फैक्टर नहीं है जो कि एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल कर पाए। अब हम बात करें बी और सी डी की, तो इनमें सबसे डोमिनेंट इफेक्ट जो होगा वो नाइट्रो ग्रुप का माइनस एम होने के कारण ये कार्बेनायन से इलेक्ट्रॉन को सबसे ज्यादा विड्रॉल करेगा, इसलिए इनकी ओवरऑल जो स्टेबिलिटी आएगी वो बी हो जाएगी, फिर सी और देन डी हो जाएगी, क्योंकि डी में माइनस एम इफेक्ट सबसे वीक है, इस कारण से डी बी और सी के कंपैरिजन में कम इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल करेगा, इसलिए इनसे लीस्ट स्टेबल बन जाएगा। बट ए के कंपैरिजन में डी में माइनस आई और माइनस एम दोनों इफेक्ट प्रेजेंट हैं, इसलिए डी ए के मुकाबले ज्यादा स्टेबल हो जाएगा। इसकी सेकंड कैटेगरी होती है अगर जी हमारे पास प्लस एच और प्लस आई जैसे ग्रुप हो, इसमें एल्काइल ग्रुप हो सकते हैं और इन एल्काइल ग्रुप में ये जो फ्री वैलेंसी वाला हिस्सा होता है ये बेंजीन के साथ जुड़ा रहता है और इसमें ये जो वेरी फर्स्ट कार्बन होता है ये इसका अल्फा कार्बन कहलाता है। अगर प्लस एच इफेक्ट को शो करना है तो ऐसे एल्काइल ग्रुप में इस अल्फा कार्बन पर कम से कम एक एच प्रेजेंट होना जरूरी होता है, तभी ये प्लस एच और प्लस आई की कैटेगरी के ग्रुप बनते हैं। अब यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स में सबसे बड़ा कंफ्यूजन ये डेवलप होता है कि हम बात तो यहाँ पे कार्बेनायन की कर रहे हैं, फिर इसमें हम प्लस एच इफेक्ट क्यों ऑपरेट कर रहे हैं, क्योंकि हमने देखा था प्लस एच इफेक्ट जो होता है वो carbocation, carbon free radical, alkene, alkyne और एल्काइल बेंजीन में ही पॉसिबल हो पाता है। तो फिर कार्बेनायन के वक्त हम इसकी स्टेबिलिटी को डिसाइड करते वक्त प्लस एच इफेक्ट क्यों कंसिडर कर रहे हैं? तो इसका आंसर ये है कि अगर हमारे पास बेंजाइल कार्बेनायन है, यानी कि ऐसा कार्बेनायन जो बेंजीन के साथ एडजेसेंट पोजीशन पे है, तो ऐसी कंडीशन में इनमें, इनमें से कोई भी एक एल्काइल ग्रुप होगा तो वो क्या करेगा, इस बेंजीन तक अपना इफेक्ट शो करेगा, क्योंकि इतना हिस्सा जो है ये एल्काइल बेंजीन है और हाइपरकंजुगेशन की कंडीशन में वहां पे हमने फिफ्थ कंडीशन एल्काइल बेंजीन को मेंशन करा है। अगर इस कार्बेनायन में इस सी एच थ्री के थ्रू अगर प्लस एच इफेक्ट शो होगा तो वो किस तरह से शो होगा, इसमें सबसे पहले ये कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक कर जाएगा और बेंजीन के जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो इसकी ऑर्थो पोजीशन पर माइग्रेट कर लेंगे और इससे इसकी फर्स्ट आर एस की फॉर्मेशन होगी। अब ये जो नेगेटिव चार्ज बना है अब हमेशा बेंजीन में एक पोजीशन को छोड़ के नेक्स्ट पोजीशन पे मूव करता है, यानी अगली बार ये नेगेटिव चार्ज यहाँ पे जाएगा और अगली बार ये नेगेटिव चार्ज यहाँ पे आएगा, यानी इस सी एच थ्री के रिस्पेक्ट में ये नेगेटिव चार्ज दोनों ऑर्थो और एक पैरा पोजीशन पे गया है। अगर ये पैरा पोजीशन पे जाता है तो ये नेगेटिव चार्ज और कार्बनियन का कार्बन का नेगेटिव चार्ज दोनों क्या होंगे, दोनों एक दूसरे के एडजेसेंट होंगे और सेम चार्ज एडजेसेंट होने पर बहुत स्ट्रॉन्ग रिपल्शन होगा। इसका मतलब ये है कि कार्बेनायन में ये जो एल्काइल ग्रुप होते हैं ये बेंजीन तक अपना प्लस एच इफेक्ट शो करते हैं, जिससे बेंजीन क्या होगी, इलेक्ट्रॉन रिच हो जाएगी। और अब इस कार्बेनायन को बेंजीन के अंदर आते वक्त रिपल्शन लगेगा, इस कारण से इसमें बेंजीन अपना माइनस एम इफेक्ट ऑपरेट ना करने के कारण इस कार्बेनायन की स्टेबिलिटी डिक्रीज हो जाएगी। एग्जाम्पल नंबर फोर, यहाँ पे हमारे पास टोटल फोर कार्बेनायन दिए गए हैं जिनमें मिथाइल ग्रुप की पोजीशन का डिफरेंस है। अगर मिथाइल ग्रुप की बात करें तो मिथाइल ग्रुप से दो तरह के इफेक्ट पॉसिबल है, एक प्लस आई इफेक्ट और दूसरा प्लस एच इफेक्ट। अगर प्लस आई इफेक्ट की बात करें, चूंकि ए में मिथाइल ग्रुप ही एब्सेंट है इसलिए प्लस आई इफेक्ट प्रेजेंट नहीं हो सकता, जबकि बी में, सी में और डी में तीनों में ही इस मिथाइल ग्रुप का प्लस आई इफेक्ट प्रेजेंट होगा। अगर प्लस एच की बात करें तो अगेन ए में मिथाइल ग्रुप की एब्सेंस के कारण प्लस एच इफेक्ट भी एब्सेंट होगा, जबकि बी में और डी में तो ये प्रेजेंट होगा, ये इफेक्ट सी में एब्सेंट होगा। अब सी में एब्सेंट इसलिए होगा क्योंकि सी में सी एच थ्री ग्रुप और ये कार्बेनायन एक दूसरे की मेटा पोजीशन पे हैं, इसलिए ये एक दूसरे को इफेक्ट नहीं कर सकते, बट अपना इफेक्ट जो है वो बेंजीन तक ऑपरेट कर सकते हैं, इसीलिए इसमें सी एच थ्री ग्रुप का प्लस एच इफेक्ट एब्सेंट होगा। अब दोनों ही इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग इफेक्ट है जो कार्बेनायन के लिए नुकसान वाले हैं, यानी कि ये क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेंगे, कार्बेनायन के कार्बन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज कर देंगे, जिससे रिपल्शन इंक्रीज होगा और स्टेबिलिटी डिक्रीज हो जाएगी।
इसका मतलब ये है इनमें से जो ए कार्बनाइन होगा वो सबसे ज्यादा स्टेबल होगा, क्योंकि इसमें ऐसा एक भी इफेक्ट नहीं है जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करके इसके इस कार्बन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इंक्रीज करे। तो अगर ओवरऑल स्टेबिलिटी की बात करें तो इनमें सबसे ज्यादा स्टेबल ए होगा, क्योंकि उसमें केवल बेंजीन का इफेक्ट ही प्रेजेंट है। इसके बाद जो सबसे ज्यादा स्टेबल होगा वो आएगा सी, क्योंकि सी में इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप जो है केवल एक है, जबकि बी में और डी में दो दो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप हैं जो इसकी स्टेबिलिटी को डिक्रीज कर रहे हैं, इसलिए बी, डी और सी में से सी ज्यादा स्टेबल बन जाएगा। तो ए के बाद हमारे पास आ गया सी। अब हम बात करते हैं बी और डी की। अब बी और डी में खास बात यह है कि जो बी के सी एच थ्री ग्रुप का जो हाइपर कंजुगेशन होगा, यानी hyper conjugation from C H three group at ortho position और पैरा पोजीशन दोनों सेम मैग्नीट्यूड या पावर के होंगे, इसलिए बी और डी को हाइपर कंजुगेशन के बेस पे आप डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते, इसलिए हमको इसका junior effect plus I consider करना पड़ेगा। चूंकि बी में सी एच थ्री ग्रुप इस कार्बनाइन के बहुत पास में है, ये ज्यादा इलेक्ट्रॉन को डोनेट करके इसको डिस्टेबलाइज कर देगा, जबकि डी में ये सी एच थ्री ग्रुप दूरी पे है, इसलिए कम इलेक्ट्रॉन को इस कार्बनाइन तक भेज पाएगा, तो बी और डी में डी कार्बनाइन बी से ज्यादा स्टेबल हो जाएगा। एग्जाम्पल नंबर फाइव, इस एग्जाम्पल में हमारे पास तीन कार्बनाइन दिए गए हैं जिनमें पैरा पोजीशन पर अटैच एल्काइल ग्रुप डिफरेंट है। अगर हम एल्काइल ग्रुप की बात करें तो किसी भी एल्काइल ग्रुप में दो इफेक्ट पॉसिबल हो सकते हैं, प्लस आई इफेक्ट और प्लस एच इफेक्ट। इसमें सबसे खास बात यह है कि कैसा भी एल्काइल ग्रुप हो, हम एक चीज तो कंफर्म कह सकते हैं कि उसमें हमेशा प्लस आई इफेक्ट तो प्रेजेंट होगा। इसके लिए हमको किसी भी तरह की कोई भी कंडीशन चेक करने की जरूरत नहीं होती। अगर वो एल्काइल ग्रुप है, उसमें कार्बन और हाइड्रोजन है, तो हमेशा उसमें प्लस आई इफेक्ट तो शो होगा। अब प्लस एच इफेक्ट को फाइंड आउट करने के लिए हमेशा बेंजीन के जस्ट आगे वाला कार्बन, जिसको हम बेंजाइलिक कार्बन कहते हैं, इस बेंजाइलिक कार्बन पर दो कंडीशन को चेक करना पड़ता है। पहली कंडीशन ये होती है कि इस बेंजाइलिक कार्बन पर कम से कम एक हाइड्रोजन या फिर उसके आइसोटोप प्रेजेंट होनी चाहिए। दूसरी कंडीशन ये है कि बेंजाइलिक कार्बन का जो हाइब्रिडाइजेशन है वो sp3 होना चाहिए। ऐसी कंडीशन ए और बी में पॉसिबल होती है कि इसके बेंजाइलिक कार्बन पर हाइड्रोजन प्रेजेंट है और बेंजाइलिक कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp3 है। बट सी में बेंजाइलिक कार्बन तो प्रेजेंट है बट इसके साथ डायरेक्ट जुड़ा हुआ एच एब्सेंट है। इस कारण से अब हम इसमें स्टेटमेंट दे सकते हैं कि इनमें ए में और बी में प्लस एच इफेक्ट वर्क करेगा, जबकि सी में प्लस एच इफेक्ट वर्क नहीं करेगा। अब बात करते हैं इन तीनों की स्टेबिलिटी की, चाहे प्लस आई हो चाहे प्लस एच हो, ये दोनों ही इफेक्ट क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेंगे और कार्बनाइन पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी इंक्रीज करके रिपल्शन इंक्रीज करेंगे, एनर्जी कंटेंट इंक्रीज करेंगे और स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी और स्टेबिलिटी को घटा देंगे।
तो एक चीज इससे और कंफर्म हो गई कि अगर इनमें ओवरऑल स्टेबिलिटी की बात की जाए तो जो सी होगा वो सबसे ज्यादा स्टेबल होगा, क्योंकि उसमें केवल एक ही इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग इफेक्ट प्रेजेंट है और वो भी प्लस आई इफेक्ट प्रेजेंट है। अब हम बात करते हैं बी में और सी में, क्योंकि इन दोनों में प्लस एच डोमिनेंट है, इसलिए हमेशा पहले हम डोमिनेंट इफेक्ट को कंसिडर करेंगे। इसमें तीन अल्फा हाइड्रोजन का प्लस एच इफेक्ट प्रेजेंट है, इसमें एक अल्फा हाइड्रोजन का प्लस एच इफेक्ट प्रेजेंट है। इसका मतलब ये है ए और बी में जो ए है उसमें प्लस एच इफेक्ट बहुत डोमिनेंट है, जो कि ए के कार्बेनायन को बी के कंपैरिजन में डीस्टेबल कर देगा, इसलिए बी जो होगा वो ए से ज्यादा स्टेबल होगा। एग्जाम्पल नंबर सिक्स, इन दोनों कार्बेनायन में सबसे बड़ा डिफरेंस ये है, पहले कार्बेनायन की पैरा पोजीशन पर सी एच थ्री ग्रुप है, जबकि दूसरे कार्बेनायन की पैरा पोजीशन पर सी डी थ्री ग्रुप है। और कैसा भी एल्काइल ग्रुप हो, इससे हमेशा दो इफेक्ट पॉसिबल हो सकते हैं। पहला इफेक्ट तो हो सकता है उसमें प्लस आई, जो कि हर एल्काइल ग्रुप में प्रेजेंट होगा। दूसरा इफेक्ट उसमें हो सकता है प्लस एच। इसके लिए अगर हम कंडीशन चेक करें तो दोनों में ही प्लस एच की कंडीशन फुलफिल हो रही है। अब सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि फर्स्ट कार्बेनायन में प्लस एच के दौरान सी एच बॉन्ड ब्रेक होगा, जबकि दूसरे कार्बेनायन में प्लस एच के दौरान सी डी बॉन्ड ब्रेक होगा। चूंकि सी डी बॉन्ड की स्ट्रेंथ ज्यादा होती है, इसको ब्रेक करने में ज्यादा हमको डिसोसिएशन एनर्जी देनी पड़ेगी, या हम ऐसा कह लें सी एच जो बॉन्ड होगा वो इजीली ब्रेक हो जाएगा। इसलिए अगर इन दोनों को आपस में कंपेयर किया जाए तो हमेशा जो सी एच थ्री ग्रुप होता है इसका plus H effect C D three group से ज्यादा होता है। इस कारण से फर्स्ट कार्बेनायन में इस इफेक्ट के थ्रू ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेट होंगे, ज्यादा रिपल्शन होगा, इसलिए इन दोनों में से जो सेकंड कार्बेनायन होगा उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा आएगी। एग्जाम्पल नंबर सेवन, अब यहाँ पे हमारे पास जो पैरा पोजीशन पर दोनों एल्काइल ग्रुप है, इनमें सबसे बड़ा कॉमन फैक्टर ये है कि इनमें जो बेंजाइलिक कार्बन है इस पर एक भी हाइड्रोजन या उसका आइसोटोप डायरेक्ट लिंक नहीं है, इसलिए इन दोनों एल्काइल ग्रुप के थ्रू अब प्लस एच इफेक्ट पॉसिबल नहीं हो सकता। यानी कि अब ये जो एल्काइल ग्रुप होंगे ये अपना केवल प्लस आई इफेक्ट ही शो करेंगे, इनमें प्लस एच इफेक्ट शो नहीं हो सकता क्योंकि बेंजाइलिक कार्बन पर हाइड्रोजन या उसका आइसोटोप एब्सेंट है। अगर प्लस आई की बात करें तो प्लस आई इफेक्ट जो होता है वो हाइड्रोजन के आइसोटोप के केस में मास पे डिपेंड करता है, यानी कि mass directly proportional to the plus I effect. ये कहां लगाना है? ये हाइड्रोजन के आइसोटोप में लगाना है। यानी कहीं भी अगर हम सी एच थ्री ग्रुप और सी डी थ्री ग्रुप का प्लस आई इफेक्ट की बात कर रहे हैं तो इसमें सी डी थ्री ग्रुप का प्लस आई इफेक्ट ज्यादा होगा। या हम ऐसा कह लें, अगर कहीं भी हम एच डी ओ टी हाइड्रोजन के आइसोटोप में प्लस आई इफेक्ट की बात कर रहे हैं तो टी का प्लस आई इफेक्ट ज्यादा होगा।
इस बेस पे जो सेकंड कार्बनाइन होगा उसमें प्लस आई इफेक्ट ज्यादा होगा, तो ये क्या करेगा, ज्यादा नेगेटिव चार्ज को बेंजीन रिंग में भेज देगा या ज्यादा इलेक्ट्रॉन को भेज देगा, जबकि पहले कार्बनाइन में ये इलेक्ट्रॉन कम जाएंगे। अब सोचो, जब ये नेगेटिव चार्ज यानी कार्बन का नेगेटिव चार्ज जब बेंजीन के अंदर माइग्रेट करना चाहेगा तो सबसे ज्यादा रिपल्शन उसको यहां लगेगा, क्योंकि इसकी बेंजीन में ज्यादा इलेक्ट्रॉन आए हुए हैं। इसलिए इन दोनों में से जो फर्स्ट कार्बनाइन होगा उसकी स्टेबिलिटी सेकंड से ज्यादा आ जाएगी। कैटेगरी नंबर थर्ड, इसमें जी ऐसे टाइप के ग्रुप होते हैं जो प्लस एम के साथ साथ माइनस आई इफेक्ट शो करते हैं, जैसे N S two O H O M E. Example number eight, यहाँ पे हमारे पास तीन तरह के कार्बनाइन हैं जिनमें डिफरेंस OME ग्रुप की पोजीशन का है। अगर इनमें OME ग्रुप के इफेक्ट को देखें, इन तीनों में ही OME ग्रुप का माइनस आई इफेक्ट प्रेजेंट होगा। और इसी तरह OME ग्रुप के प्लस एम इफेक्ट को देखें तो ए में और सी में प्लस एम इफेक्ट प्रेजेंट होगा, जबकि बी में ये दोनों एक दूसरे की मेटा पोजीशन पे होने के कारण इनमें OME अपना प्लस एम इफेक्ट शो नहीं कर पाएगा। अब हम बात करते हैं ये इफेक्ट हेल्प करते हैं या नुकसान पहुंचाते हैं। इनमें से कार्बनाइन की हेल्प जो होगी वो केवल माइनस आई इफेक्ट के थ्रू होगी, प्लस एम इफेक्ट इसको नुकसान पहुंचाएगा। इसका मतलब ये है इन तीनों में से सबसे ज्यादा स्टेबल बी हो जाएगा, क्योंकि बी में केवल एक ही इफेक्ट प्रेजेंट है और वो भी उसको फायदा पहुंचाने वाला माइनस आई है, यानी कि इसमें जो स्टेबिलिटी का ऑर्डर आएगा उसमें सबसे ज्यादा स्टेबल बी हो जाएगा। अब हम बात करते हैं ए की और सी की। दोनों में ही प्लस एम इफेक्ट जो होगा वो सेम मैग्नीट्यूड या सेम पावर का होगा, क्योंकि plus M effect distance independent होता है, इसलिए ए और सी को हम इसके प्लस एम के बेस पे डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते। अब हम बात करते हैं माइनस आई की। चूंकि ए में OME ग्रुप इस कार्बनाइन के नजदीक है, इसलिए ऐसी कंडीशन में इसका माइनस आई इफेक्ट डोमिनेट होगा और ज्यादा इफेक्टिव होगा, जबकि सी में OME ग्रुप इससे ज्यादा दूरी पे होने के कारण इसका माइनस आई इफेक्ट उतना डोमिनेट नहीं रह पाएगा। इस कारण से ए और सी में जो ए कार्बनाइन होगा वो सी के कंपैरिजन में ज्यादा स्टेबल होगा। फोर्थ कैटेगरी बनती है अगर जी हमारे पास हेलोजन्स है। एग्जाम्पल नंबर नाइन, यहाँ पर हमारे पास तीन तरह के कार्बनाइन है जिनमें सबसे बड़ा डिफरेंस हेलोजन की पोजीशन का है, और ऐसे केस में हेलोजन का माइनस आई इफेक्ट ऑपरेट होगा जो कि तीनों ही केस में प्रेजेंट होगा। इंडक्टिव इफेक्ट हमेशा डिस्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, चाहे वो माइनस आई हो चाहे वो प्लस आई हो, डिस्टेंस के साथ साथ ये इफेक्ट डिक्रीज होता जाता है। यानी इस केस में इंडक्टिव इफेक्ट फ्रॉम ऑर्थो सबसे ज्यादा होगा और पैरा सबसे कम होगा। यानी कि इस केस में हेलोजन इस कार्बनियन के सबसे नजदीक होने के कारण ये माइनस आई से इसके इलेक्ट्रॉन को ज्यादा विड्रॉल करेगा, जिससे ये जो नेगेटिव चार्ज होगा बहुत इजीली और इफेक्टिवली डिस्पर्स हो जाएगा। जबकि इस केस में हेलोजन सबसे दूर होने के कारण अब इस नेगेटिव चार्ज को माइनस आई इफेक्ट से उतनी इफेक्टिवली विड्रॉल नहीं कर पाएगा, इसलिए ये अच्छे से नेगेटिव चार्ज डिस्पर्स नहीं हो पाएगा। इस बेस पे अगर हम इसकी स्टेबिलिटी की बात करें तो इसमें ए जो होगा सबसे ज्यादा स्टेबल होगा, फिर बी होगा और सबसे लीस्ट स्टेबल इसमें सी हो जाएगा। एग्जाम्पल नंबर 10, इन दोनों ही कार्बेनियन में जब ये नेगेटिव चार्ज बेंजीन के अंदर माइग्रेट करेगा तो ये नेगेटिव चार्ज दोनों ऑर्थो के साथ साथ पैरा पोजीशन पर माइग्रेट करेगा। चूंकि इसमें फ्लोरीन और क्लोरीन दोनों अपनी पैरा पोजीशन पर प्रेजेंट है तो इनमें माइनस आई और माइनस एम इफेक्ट पॉसिबल हो सकता है। अगर हम माइनस आई की बात करें वो फ्लोरीन में भी प्रेजेंट होगा, क्लोरीन में भी प्रेजेंट होगा, यानी कि ये दोनों माइनस आई के थ्रू इस कार्बन से इस नेगेटिव चार्ज को डिस्पर्स कर देंगे, इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल कर लेंगे। इसी तरह से अगर हम माइनस एम इफेक्ट की बात करें तो फ्लोरीन में वेकेंट ऑर्बिटल एब्सेंट होने के कारण इसमें माइनस एम इफेक्ट पॉसिबल नहीं हो पाता, जबकि ये इफेक्ट क्लोरीन में प्रेजेंट होता है। अब यहाँ पे सबसे खास बात यह है कि इन पर लोन पेयर भी प्रेजेंट थे, तो हमने इनका प्लस एम इफेक्ट क्यों नहीं ऑपरेट करा। तो जीओसी के वीडियोस में हमने देखा है कि जैसा हमारे पास चार्ज दिया होता है हमेशा उसके वही इफेक्ट मदद करते हैं। जैसे हमारे पास अगर नेगेटिव चार्ज को स्टेबलाइज करना है तो हमेशा नेगेटिव इफेक्ट को कंसिडर करेंगे, अगर यहाँ पे प्लस चार्ज होता तो इसके प्लस इफेक्ट को कंसिडर करते। तो ऐसी कंडीशन में फर्स्ट कार्बेनियन का नेगेटिव चार्ज केवल माइनस आई से ही डिस्पर्स हो रहा है, जबकि सेकंड कार्बेनियन का नेगेटिव चार्ज माइनस आई और माइनस एम दोनों इफेक्ट से डिस्पर्स हो रहा है। इसलिए इन दोनों में अगर स्टेबिलिटी की बात की जाए तो सेकंड कार्बेनियन जो होगा वो फर्स्ट कार्बेनियन से ज्यादा स्टेबल होगा। किसी भी कार्बेनियन की स्टेबिलिटी में इन सभी फैक्टर्स के अलावा स्टेरिक इनहिबिशन ऑफ रेजोनेंस यानी एसआईआर भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। एसआईआर को हम एसिड बेस चैप्टर के दौरान डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर मान लो इन दोनों कार्बेनियन का आपस में कंपैरिजन करें तो इनमें सबसे बड़ा डिफरेंस ये होता है कि यहाँ पे नाइट्रो ग्रुप प्रेजेंट होता है और यहाँ पे नाइट्राइल ग्रुप प्रेजेंट होता है। चूंकि नाइट्रो ग्रुप का माइनस आई और माइनस एम नाइट्राइल से ज्यादा होता है तो फर्स्ट लुक में ऐसा लगता है कि जब ये नेगेटिव चार्ज तीन जगह पे जाएगा तो यहाँ पे नाइट्रो ग्रुप के माइनस आई और माइनस एम इफेक्ट के कारण इन दोनों में से पहले वाला कार्बेनियन ज्यादा स्टेबल होना चाहिए, बट इसमें ऐसा नहीं हो पाता। ऐसा इसलिए नहीं हो पाता क्योंकि यहाँ पर ऑर्थो पोजिशन पर दो मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट होते हैं जो दोनों, दोनों तरह के कार्बेनियन में प्रेजेंट होते हैं। इनसे होता क्या है कि ये जो नाइट्रो ग्रुप होता है ये आउट ऑफ द प्लेन चला जाता है, यानी इसके जो पी ऑर्बिटल होते हैं वो रोटेट हो जाते हैं और रोटेशन होने के कारण अब ये जब नेगेटिव चार्ज बेंजीन में तीन जगह पे माइग्रेट करता है तो ऐसी कंडीशन में नाइट्रो ग्रुप केवल अपना माइनस आई ऑपरेट कर पाता है, इसमें माइनस एम इफेक्ट पॉसिबल नहीं हो पाता। जबकि जब ये नेगेटिव चार्ज दूसरे वाले कार्बेनियन में तीन जगह पे माइग्रेट करता है तो इसमें ये जो कार्बन कार्बन के बीच का बॉन्ड होता है ये रोटेट नहीं हो पाता, क्योंकि इसमें नाइट्राइल ग्रुप जो होता है वो लीनियर होता है। तो इस कारण से इन दो मिथाइल ग्रुप के कारण इसमें कोई हिंड्रेंस डेवलप नहीं हो पाती, यानी इस केस में नाइट्राइल ग्रुप जो होगा उसका माइनस आई भी ऑपरेट होगा और उसका माइनस एम भी ऑपरेट होगा।
अगर एस आई आर की डेफिनेशन की बात करें तो किसी भी मॉलिक्यूल में स्टेरिक हिंड्रेंस के कारण जब रेजोनेंस पॉसिबल नहीं हो पाता तो ऐसे इफेक्ट को हम एस आई आर कहते हैं। जैसे इन दोनों कार्बेनाइन में, इस कार्बेनाइन में जो नाइट्रो ग्रुप होता है वो इन दो मिथाइल ग्रुप की हिंड्रेंस के कारण अपना माइनस एम ऑपरेट नहीं कर पाता। यानी कि इन दोनों कार्बेनाइन में अगर हम एस आई आर की बात करें तो जो एस आई आर इफेक्ट होगा वो फर्स्ट में एप्लीकेबल होगा, सेकंड में एप्लीकेबल नहीं होगा। इसी कारण से इन दोनों कार्बेनाइन में ज्यादा स्टेबल कार्बेनाइन जो होगा वो सेकंड हो जाएगा, क्योंकि इसमें नाइट्राइल ग्रुप का माइनस आई और माइनस एम दोनों इस नेगेटिव चार्ज को डिस्पर्स करेंगे। तो गाइज आई होप इस video lecture के थ्रू आपने बेंजाइल कार्बेनाइन किस तरह से स्टेबलाइज होता है बहुत अच्छे से सीखा होगा। अगले video lecture में हम लोग डांसिंग रेजोनेंस यानी सिग्मा पी रेजोनेंस को डिटेल में डिस्कस करेंगे।